ओम शांति। आज सर्वप्रथम सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy independence day. और आज बाबा की प्रेरणाएं सुनेंगे स्वतंत्रता दिवस पर। 15 अगस्त 2024 की मुरली। बाबा कहते, मीठे बच्चे, बाप आया है तुम्हें सच्ची स्वतंत्रता देने, जमघटों की सजाओं से मुक्त करने, रावण की परतंत्रता से छुड़ाने। स्थूल दुश्मन को तो हम देख सकते हैं, देहधारी दुश्मनों पर तो हमने जीत पा ली, लेकिन रावण जो दुश्मन है उसकी ना हमें पहचान थी, ना ही उस पर विजय पाने की कोई विधि मालूम थी। लेकिन बाबा आकर हमें रावण की परतंत्रता से छुड़ाते हैं, सच्ची स्वतंत्रता दिलाते हैं। और बाबा कहते जमघटों की सज़ाओं से भी छुड़ाते हैं, क्योंकि अभी विकारों के पंजे से नहीं छूटे तो सज़ाएं खानी पड़ती। तो बाबा कहते जमघटों की सज़ाओं से भी बाबा हमें मुक्त करते। प्रश्न है, बाप और तुम बच्चों की समझाने में मुख्य अंतर कौन सा है? जब बाबा साकार में थे या बाबा अव्यक्त में भी आकर मुरली चलाते थे तो बाबा के सम्मुख बैठकर सुनना और मुरली निमित्त ब्राह्मणी के मुख से सुनने में क्या अंतर है, वो बाबा समझाते हैं। बाबा कहते जब बाप समझाते हैं तो मीठे बच्चे कहकर समझाते हैं, तो बच्चे शब्द बाप के मुख से कैसे सुनाई देते हैं, है ना? बिल्कुल बाबा बाप के रूप में मीठे बच्चे कहते, और ब्राह्मणी सुनाएगी तो कहेगी बाबा कहते मीठे बच्चे, तो दोनों में अंतर हो जाता। जिससे बाप की बात का तीर लगता है। बाप डायरेक्ट सुनाए कहे मीठे बच्चे, तो बाप की बात का तीर लगता है। तुम बच्चे आपस में भाइयों को समझाते हो तो मीठे बच्चे नहीं कह सकते, है ना? हम तो भाई हैं आपस में, हम एक दूसरे को मीठे बच्चे थोड़ी कह सकते। बाप बड़ा है इसलिए उनकी बात का असर होता है।
वो बच्चों को रियलाइज़ कराते हैं, बच्चों तुम्हें लज्जा नहीं आती, तुम पतित बन गए, अब पावन बनो। तो बाबा जब ऐसे शब्द भी कहते हैं तुम्हें लज्जा नहीं आती, तो बाप का अधिकार है, कह सकते हैं। और बाबा कहते तुम पतित बन गए, अब पावन बनो, तो उस फरमान को भी बच्चे बड़ी दिल से मानते हैं। ओम शांति। बेहद का रूहानी बाप बेहद के रूहानी बच्चों को बैठ समझाते हैं। अब ये बेहद का बाप और बेहद के बच्चे ही जानते हैं, और कोई ना तो बेहद के बाप को जानते हैं, ना बेहद के बच्चे अपने को मानते हैं। दुनिया में कोई अपने को ना आत्मा बच्चा समझते, ना रूहानी बाप को जानते। ब्रह्मा मुख वंशावली ही जानते और मानते हैं, है ना। हम बच्चे जिन्होंने ब्रह्मा मुख से शिव बाबा को पहचाना वही जानते हैं। हम शिववंशी ब्रह्मा मुख वंशावली हैं और मानते भी हैं। जानने मानने का सबूत क्या होता है? चलना। और कोई तो मान भी नहीं सकेंगे। ब्रह्मा भी ज़रूर चाहिए, जिसको आदि देव कहते हैं, जिसमें बाप की प्रवेशता होती है। बाप आकर क्या करते हैं तो कहते हैं पावन बनना है। बाबा कहते हैं कि बाबा का पार्ट वंडरफुल पार्ट है। निराकार बाप को ब्रह्मा तन का आधार कल्प कल्प लेना ही पड़ता है, और इसीलिए ब्रह्मा को क्या कहते हैं? आदि देव, क्योंकि दैवी कुल की स्थापना ब्रह्मा के द्वारा शिव बाबा कराते हैं। और बाबा कहते हैं, बाबा आकर फरमान देते हैं पावन बनना है। बाप की श्रीमत है अपने को आत्मा निश्चय करो। तो मुरली में जब हम सुनते हैं मुरली, तो बाबा को याद कर मुरली सुननी है कि बाप मुझे कह रहे हैं मीठे बच्चे तुम्हें लज्जा नहीं आती, पतित बन गए। अभी बाबा कहते हैं अपने को आत्मा निश्चय करो। आत्मा निश्चय करो माना आत्मा का जो स्वधर्म है, शांति पवित्रता, उस स्मृति में बैठो। बच्चों को आत्मा का परिचय भी दिया है, है ना। आत्मा को कैसे निश्चय करना है, ऐसे नहीं जैसे दुनिया में कह देते ये तो पाप आत्मा है, ये तो ऐसी आत्मा है, उस आधार से निश्चय नहीं करना। आत्मा ने बाप, आत्मा का परिचय बाबा ने दिया है कि आत्मा मूल रूप में कैसी है। उस आत्मा को, आत्मा के वास्तविक स्वरूप को जानकर फिर निश्चय करना है।
आत्मा भ्रिकुटी के बीच निवास करती है। बाबा ने समझाया है आत्मा अविनाशी है, इनका तख्त ये विनाशी शरीर है। तो आत्मा को कैसे निश्चय करना है कि मैं आत्मा भ्रिकुटी तख्त पर बैठी हूँ, मैं शांत पवित्र हूँ, अविनाशी हूँ। शरीर विनाशी है, शरीर का तख्त बदला तो भी मैं आत्मा सदा हूँ। ये बातें तुम जानते हो कि हम सब आत्माएं आपस में भाई भाई एक बाप के बच्चे हैं। फिर आत्मा निश्चय करने से आपस में कौन सी दृष्टि रखनी है? भाई भाई की, और एक बाप का बच्चा निश्चय करके बैठना है। और बाप का बच्चा निश्चय करना माना जो बाप के गुण सो मेरे गुण। ईश्वर सर्वव्यापी कहना ये भूल है। तुम अच्छी रीति समझाते हो, हर एक में पांच विकारों की प्रवेशता है, है ना। ईश्वर सर्वव्यापी नहीं है, पांच विकार सर्वव्यापी है। तो कई समझते हैं ये ठीक बोलते हैं। पहले समझते थे ईश्वर सर्वव्यापी ठीक है, अब हम कहते हैं हर एक में पांच विकार की प्रवेशता है, तो बुद्धि कहते हैं हाँ ये बात ठीक है। हम भाई भाई हैं तो ज़रूर बाप से वर्षा मिलना चाहिए। फिर ये भी अंडरलाइन करो कि बाप से ज़रूर वर्षे का संबंध होता है, तो भाई भाई हैं तो बाप से वर्षा ज़रूर मिलना चाहिए। परंतु यहाँ से बाहर निकलते हैं तो माया के तूफानों में चले जाते हैं, है ना। बाप के सम्मुख है तो बिल्कुल ज्ञान स्वरूप बना देते बाबा, फिर बाहर निकलते हैं तो बुद्धि भटकती है, फिर माया का प्रभाव पड़ता है। कोई विरले ठहरते हैं, सब जगह ये हाल होता है, है ना। नए नए में हर एक सोचता है कि नहीं यहाँ नहीं होगा, पर सब जगह यही होता है कि माया के वार से हार ज़रूर खाते हैं। कोई थोड़ा अच्छा समझते हैं तो जास्ती समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि रुचि लगन भी कब पैदा होती है? जब समझ में आता है। समझ में आता है तो और समझने की चेष्टा होती है। अभी तुम सबको समझा सकते हो, है ना, क्योंकि बाबा ने इतना समझदार बनाया। अगर कोई जास्ती अटेंशन नहीं देते हैं तो क्या कहेंगे, ये पुराने भक्त नहीं है। अगर ज्ञान की तरफ किसी की रुचि नहीं जाती, अटेंशन से नहीं सुनते, तो समझ में आता है कि इनका ड्रामा ऐसा है कि ये देर से आने वाले हैं। तो बाबा कहते हैं इन बातों को तो समझने वाले ही समझे, कोई नहीं समझते हैं तो फिर समझा भी नहीं सकते हैं, है ना। और जब समझाते नहीं हैं तो समझ में आता है कि समझते नहीं हैं।
तुम्हारे पास भी नंबरवार है। कोई अच्छा आदमी होता है तो उनको समझाने के लिए ऐसे अच्छे को भेजा जाता है, है ना। बाबा की सेना में भी जो अच्छे हैं समझाने वाले, बाबा कहते जो लगता है बाबा को अच्छा इनके समझाने से तीर लगेगा, तो कोई अच्छा होता तो उसके लिए उसको नियुक्त किया जाता है। शायद कुछ समझ जाए। ये तो जानते हैं कि बड़े आदमी इतना जल्दी नहीं समझेंगे, क्योंकि बुद्धि में नशा होता है पद का, धन का, तो इसलिए ईश्वरीय नशा इतनी जल्दी नहीं चढ़ता। हाँ, ओपिनियन देते हैं, लेकिन बड़े आदमी माइक बन जाते हैं। माइक भी नहीं बने तो ओपिनियन दे देते हैं। पहले ओपिनियन लिख देते थे कि अच्छा ये संस्था अच्छी है, काम अच्छा करती है, इनकी समझानी बहुत अच्छी है। बाप का परिचय पूरा देते हैं, परंतु खुद को फुर्सत ही कहाँ है, है ना। कह देंगे शिव बाबा आया हुआ है, बहुत अच्छी शिक्षाएं देते हैं, लेकिन खुद कहेंगे मुझे फुर्सत नहीं, तो इसका मतलब समझा नहीं ना। तुम कहते हो बेहद के बाप को याद करो तो विकर्म विनाश हो। अब कोई कहे मुझे विकर्म विनाश करने की फुर्सत नहीं, तो ये तो समझदारी की बात नहीं है। अभी तुम समझते हो बाप डायरेक्ट हम आत्माओं से बात करते हैं, है ना। दुनिया भक्ति में तो हमने इनडायरेक्ट पुकारा, लेकिन अभी तो बाप परमधाम से आकर डायरेक्ट बात करते हैं, डायरेक्ट हमारे प्रति महावाक्य उच्चारते हैं। डायरेक्ट सुनने से तीर अच्छा लगता है, वो बी के द्वारा सुनते हैं। यहाँ परमपिता परमात्मा ब्रह्मा द्वारा डायरेक्ट समझाते हैं। हे बच्चों, तुम बाप का कहना नहीं मानते हो, है ना। बाबा तो डायरेक्ट समझाते हैं। बाबा क्या कह रहे हैं? मुरली सुनते हैं हम, मुरली डायरेक्ट भगवान उवाच। और डायरेक्ट बाबा क्या कह रहे हैं? तुम मेरा कहना नहीं मानते हो, हाँ, बाप का कहना नहीं मानते हो। अब बाप डायरेक्ट कहे तो तीर लगता है ना। तुम सब तो कोई को ऐसे नहीं कह सकेंगे, हम कह सकेंगे तुम मेरा कहना नहीं मानते हो, कहने में भी अच्छा नहीं लगेगा। हम कहेंगे बाबा कहते हैं तुम बाबा का कहना नहीं मानते हो। वहाँ तो बाप नहीं है, यहाँ बाप बैठे हैं, बाप बात करते हैं। बच्चे तुम बाप की भी नहीं मानेंगे, है ना। बाबा डायरेक्ट पूछते हैं, बच्चे बाप की नहीं मानेंगे, बाप की नहीं मानेंगे कहना माना वर्षा से हाथ धो बैठना, है ना। तो बाबा कहते बाप की बात नहीं मानेंगे तो वर्षा कैसे मिलेगा।
अज्ञान काल में भी बाप की समझानी और भाई की समझाने में फ़र्क पड़ता है। इसीलिए तो मुरली हमेशा हर ब्राह्मण सुनते, ऐसा नहीं कि मुरली से कुछ समझाया जाए तो समझे नहीं। मुरली डायरेक्ट सुनने की चीज़ है, मुरली डायरेक्ट सुनी जाती है। क्यों? क्योंकि बाप की समझाने और भाई की समझाने में अंतर होता है। भाई का इतना असर नहीं पड़ेगा क्योंकि बाप तो वो कह रहे हैं जिसका बाबा स्वरूप है, और भाई जो है उनकी धारणा तो नंबरवार है। तो भाई का इतना असर नहीं पड़ेगा जितना बाप का असर पड़ेगा। बाप फिर भी बड़ा हुआ ना तो डर रहेगा, है ना, क्योंकि बाबा तो वर्षा देने वाला है, बाबा तो धर्मराज भी बनेगा। तो बाबा कहते बाप की बात का डर रहता है। तुमको भी बाप समझाते हैं, मुझ अपने बाप को याद करो। तुमको शर्म नहीं आती, तुम घड़ी घड़ी मुझे भूल जाते हो। अब बाबा ऐसे शब्द कहते हैं तो फिर शर्म आती है, लेकिन कोई और कहे तो देह अभिमान को ठेस पहुंचते हैं। बाप डायरेक्ट कहते हैं तो वो असर जल्दी पड़ता है। अरे बाप का कहना नहीं मानते हो। बेहद का बाप कहते हैं ये जन्म निर्विकारी बनो तो 21 जन्म निर्विकारी बन पवित्र दुनिया का मालिक बनेंगे। ये नहीं मानते हो। हाँ, बाबा कहते हैं कि मैंने तो तुम्हें बहुत अच्छी ऑफर दी है, एक जन्म निर्विकारी बनेंगे तो 21 जन्म विश्व का मालिक बनेंगे, तो ये ऑफर नहीं मानेंगे क्या? बाप के कहने का तीर कड़ा लगता है, फ़र्क तो रहता है। ऐसे भी नहीं है कि सदैव नए नए से बाबा मिलते रहेंगे। अब बाबा कहते हैं नए नए को तो पहले तीर बीके लगाएं, फिर बाबा की डायरेक्ट मुरली सुने, क्योंकि एकदम से मुरली में तो नहीं बिठाते नए नए को। उल्टे सुलटे प्रश्न करते हैं और साकार में भी बाबा नए नए से डायरेक्ट नहीं मिलते थे। पहले तो बच्चे निमित्त बन ज्ञान कुछ समझाए, परिचय उनकी बुद्धि में बैठे, तब बाबा के पास लेकर जाते, क्योंकि नए नए में तो वो रिगार्ड नहीं रहता, तो फिर कुछ भी प्रश्न पूछते उल्टे सुलटे, बुद्धि में नहीं बैठता, क्योंकि यह है बिल्कुल नई बात। इसीलिए बाबा से मिलाने से पहले कोर्स आदि करा कर निश्चय बुद्धि बना कर ले जाया जाता था। गीता में श्री कृष्ण का नाम लिख दिया है, वो तो हो नहीं सकता। बाबा कहते गीता कोई देहधारी की सुनाई हुई नहीं है। अभी ड्रामा अनुसार तुम्हारी बुद्धि में बैठा है, इसको अंडरलाइन करना। हमारी बुद्धि में बैठा है तो क्योंकि हम कल पहले की देवी कुल की आत्माएं हैं और ड्रामा अनुसार संगम युग में हमारी बुद्धि में ज्ञान बैठा है। तुम बच्चे भागते हो, हम बाबा के पास जाएं, डायरेक्ट मुरली सुने, है ना। अभी भी मधुबन की खींच बहुत होती है क्योंकि डायरेक्ट बाबा की अवतरण भूमि है।
वहाँ तो भाइयों द्वारा सुनते थे, अब बाबा से सुने। बाप का असर होता है, बच्चे बच्चे कहकर बात करते हैं, है ना। लेकिन अब तो हमें बाबा की मुरली, भले ही कोई निमित्त भी सुनाते हैं तो भी बाबा वो भासना दिलाते हैं, क्योंकि अब साकार पाठ तो परिवर्तन हुआ, अव्यक्त पाठ भी परिवर्तन हुआ, तो इसीलिए अब तो हम मीठे बच्चे सुनते हैं तो ऐसा लगता है बाबा ही सुना रहे हैं। बच्चे तुम्हें लज्जा नहीं आती? हाँ बाबा देखो बच्चों को कितनी जैसे मीठा उलहना देते हैं कि लज्जा नहीं आती, तुम मेरी बात नहीं मानेंगे, बाप को याद नहीं करते हो, बाप के साथ तुम्हारा प्यार नहीं है। हाँ बाबा कहते तुम तुम्हारा मेरे साथ प्यार नहीं है, कितना याद करते हो? तो कहेंगे बाबा एक घंटा। अब जिससे प्यार होता उसको एक घंटा याद करते हैं क्या? अरे निरंतर याद करेंगे तो तुम्हारे पाप कट जाएंगे। बाबा कहते बाप की बात मानना, बाप से प्यार रखना क्या बड़ी बात है। और बाप से प्यार रखेंगे तो बाबा की याद निरंतर रहेगी, पाप कट जाएंगे। बाप की बात मानेंगे तो विश्व का मालिक बन जाएंगे। तो बाप की तो हर श्रीमत में जैसे विश्व का मालिक पना समाया हुआ है। तो बाबा कहते क्या बच्चे तुम इतना भी नहीं करेंगे? जन्म जन्मांतर के पापों का बोझा सिर पर है। बाप सम्मुख समझाते हैं तुमने बाप की कितनी ग्लानि की है, तुम्हारे ऊपर तो केस चलना चाहिए। बाबा कहते हैं वैसे तो जितनी ग्लानि तुमने की है तुम पर केस चलना चाहिए, लेकिन बाप बच्चों पर केस नहीं करता। अखबार में कोई के लिए ग्लानि लिखते हैं तो उस पर केस करते हैं ना, हाँ डेफेमेशन कर देते हैं, लेकिन परिवार में क्या डेफेमेशन करें? तो बाप बच्चों पर केस क्या करें? अब बाप स्मृति दिलाते हैं तुम क्या क्या करते थे। बाप समझाते हैं ड्रामा अनुसार रावण के संग में ये हुआ है। अब रावण के संग में बुद्धि ऐसी पलट जाती है, है ना। सोचो रावण के संग में तो ऐसा होता है कि ब्राह्मण बनने के बाद भी ऐसे ऐसे कर्म कर देते। तो बस सोचो अज्ञान काल में तो हमने कितने उल्टे कर्म किए। अब भक्ति मार्ग सब पूरा हुआ, पास्ट हो गया, बीच में कोई रोकने वाला तो होता नहीं। बाबा कहते हैं सतयुग से त्रेता द्वापर कलयुग बनना ही है। जो पाठ कल पहले बजाय हो बहु रिपीट करना ही है, कोई उसको बीच में रोक ना सके। दिन प्रतिदिन उतरते उतरते तमो प्रधान बुद्धि बुद्धू हो जाते हैं, है ना। बाबा कहते हैं दिन प्रतिदिन देखो सतयुग से त्रेता द्वापर कलयुग, कलयुग अंत तक आते आते कैसे तमो प्रधान बुद्धि अर्थात बुद्धू हो जाते हैं।
क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं, क्या बोलते हैं, क्या करते हैं, उस कर्म की गति से अपना कैसा भाग्य बनाते हैं, लेकिन समझ में कुछ नहीं आता। दिन प्रतिदिन दुख बढ़ता है, लेकिन कभी नहीं सोचते कि हमारे कर्मों में ऐसे क्या भूल हो रही है जो हम इतने दुख धाम में गोते खा रहे हैं। जिसकी पूजा करते हैं उन्हीं को ठिक्कर बित्तर में कह देते हैं। इसको कहा जाता है बेहद की बेसमझी, है ना। एक तरफ कहेंगे दुख करता सुख करता पतित पावन, और फिर उसी को ठिक्कर भित्तर में ठोक देंगे, उसी के प्रति कहेंगे वही दुख देते हैं। तो बाबा कहते बेहद के बच्चों की बेहद की बेसमझी। एक तरफ शिव बाबा की पूजा करते हैं, दूसरे तरफ उस बाप को ही सर्वव्यापी कहते हैं, है ना। तो सर्वव्यापी फिर वर्षा कैसे दे? अभी तुमको स्मृति आई है इतनी बेसमझी की जो बाप की ग्लानि कर दी है, है ना। बाप की ग्लानि कर देना कितनी बड़ी बेसमझी। अब तुम बच्चों ने समझा है तो अब पुरुषार्थ कर रहे हो बेगर टू प्रिंस बनने का, है ना। बेगर बने तो देखो कैसे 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 कर्म किए। अब बाबा कहते हैं अब मैं श्रीमत दे रहा हूँ, पुरुषार्थ करेंगे तो बेगर टू प्रिंस बनेंगे। बेगर टू प्रिंस, सोचो नीचे से सीधा सबसे ऊंचा, कितनी बड़ी ये मंजिल है, है ना। कहते हैं चढ़े तो चाखे बैकुंठ रस। श्री कृष्ण सतयुग का प्रिंस, उनके लिए फिर कहते हैं सोलह हज़ार एक सौ आठ रानियाँ थी, बच्चे थे, है ना। ये भी कितनी ग्लानि की बातें हैं। अभी तुमको तो लज्जा आएगी, लज्जा आती है कि हमने क्या क्या किया, लेकिन उससे भी ज़्यादा लज्जा आनी चाहिए कि अभी जो करना है वो कर रहे हैं या नहीं। <laughs> जो किया वो तो बाबा कहते चलो फुल स्टॉप, लेकिन अभी जो करना चाहिए वो कर रहे हैं या नहीं। अभी भी तो वो नहीं कर रहे जो नहीं करना चाहिए, वो लज्जा की बड़ी बात है। कोई पाप करते हैं तो भगवान के आगे कान पकड़ कर कहते हैं हे भगवान बड़ी भूल हुई, रहम करो, क्षमा करो, और उसी भगवान के घर में पाप करें, उसी भगवान के प्रति उल्टा बोले, तो फिर किससे रहम क्षमा मांगेंगे? तुमने कितनी बड़ी भूल की है। बाप समझाते ड्रामा में ऐसा है, चलो तब तो बेसमझ थे, ड्रामा में ऐसा था, लेकिन अब तो चेक करना है कि बाप की श्रीमत पर चल रहे हैं। जब ऐसे बनो तब तो मैं आऊँ, है ना। तो बाबा कहते चलो वो तो ड्रामा में नोन था कि ग्लानि करेंगे, पाप का घड़ा भरेगा, तब तो बाबा आएंगे और पाप से पुण्य की दुनिया में ले जाएंगे।
अब बाप कहते हैं तुमको सब धर्म वालों का कल्याण करना है। बाप जो सबकी सदगति करते हैं उनके लिए सब धर्म वाले कह देते हैं सर्वव्यापी हैं। ये कहाँ से सीखे, है ना। बाबा कहते हैं ये आई कहाँ से ये बात, भगवानुवाच मैं सर्वव्यापी नहीं हूँ। बाबा कहते हैं चलो और तो कोई प्रूफ नहीं है, मैं कहता हूँ, है ना। दुनिया में भी क्या अपना स्टेटमेंट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता, तो जिसकी बात है वही कहते हैं मैं सर्वव्यापी नहीं हूँ। तुम्हारे कारण औरों का भी ऐसा हाल हो गया, पुकारते हैं हे पतित पावन, परंतु समझते नहीं हैं, है ना। एक तरफ पतित हे पतित पावन आओ कह रहे हैं और दूसरी तरफ कहते हैं यही पतित दुनिया में सर्वव्यापी है, तो सोच ही नहीं चलती, ऐसे बेसमझ है, क्या सोचते हैं, क्या बोलते हैं, क्या करते हैं, कभी उसको चेक ही नहीं करते। हम जब पहले पहले घर से आए तो पतित थे क्या? हाँ, देह अभिमानी बनने के कारण पतित बने। सबसे पहले पतित बनने में क्या आता है? देह अभिमान। सबसे पहला विकार आता है देह अभिमान। कोई भी धर्म वाला आए उनसे पूछना है, परम पिता परमात्मा का तुमको परिचय है, वो कौन है, कहाँ निवास करते हैं? तो कहेंगे ऊपर में है या कहेंगे सर्वव्यापी है। बाप कहते तुम्हारे खातिर सारी दुनिया चट खाते में आ गई है। बाबा कहते हैं सारी बात तुम बच्चों ने ही द्वापर युग में निकाली कि बाबा सर्वव्यापी है। निमित्त तुम बने हो, सबको समझाना पड़ता है। बाबा कहते तुमने सूत मुंझाया है तो उसको सुलटा भी तुम्हें ही करना है। भल ड्रामा अनुसार होता है परंतु तुम पतित तो बन गए ना। <laughs> ड्रामा तो है ही पर कर्म भी है, तो ड्रामा अनुसार ही किया पर उन कर्मों से पतित तो बने ना। सभी पाप आत्माएं हैं, आप पुण्य आत्मा बनने के लिए पुकारते हैं। सब धर्म वालों को मुक्तिधाम घर में जाना है। सब धर्म वाले पुकारते हैं क्योंकि पावन बने तब तो मुक्तिधाम में जाएं, तो पतित पावन को पुकारते हैं। वहाँ पवित्र है। ये भी ड्रामा बना हुआ है जो बाप आकर समझाते हैं। ये ज्ञान सब धर्मों के लिए है। बाबा के पास समाचार आया, किसी आचार्य ने कहा आप सबको आत्मा में परमात्मा समझ नमस्कार करता हूँ, है ना, क्योंकि सर्वव्यापी का ज्ञान ऐसा है तो भाषा ऐसी कर देते। अब इतने सब परमात्मा है क्या, कुछ भी समझ नहीं है। परमात्मा तो एक होता है ना। जिन्होंने भक्ति जास्ती नहीं की है वो ठहरते नहीं है, क्योंकि ज्ञान उनकी बुद्धि में बैठता नहीं। सेंटर्स में भी कोई कितना समय, कोई कितना समय ठहरते हैं। इससे समझना चाहिए कि भक्ति कम की है इसलिए ठहरते नहीं हैं। फिर बाबा कहते चलो भक्ति पूरी नहीं हुई है तो जाएंगे, भटकेंगे, फिर अंत में जाएंगे कहाँ, आएंगे यहीं।
क्योंकि भक्ति पूरी जैसे ही होगी तो फल तो यहीं से मिलेगा, हट्टी तो एक ही है। फिर भी जाएंगे कहाँ, दूसरी कोई हट्टी तो है नहीं। ऐसी क्या युक्ति रचे जो मनुष्य जल्दी समझ ले, है ना। तो बाबा कहते हैं आत्मा का ज्ञान, बाबा का ज्ञान, ड्रामा का ज्ञान, पुरुषार्थ का ज्ञान बुद्धि में बैठे, उसके लिए युक्ति रचनी पड़े। क्या युक्ति रचे जो बुद्धि में बैठे? सारा दिन विचार सागर मंथन चलना चाहिए। ऐसे क्या युक्ति से समझाए जो आत्मा निश्चय कर बाप को याद करने की तात लगे। अभी तो सबको पैगाम देना है, ये कहना है कि बाप को याद करो। तुम ही पूरा याद नहीं कर सकते हो तो तुम्हारा तीर कैसे लगेगा। इसीलिए बाबा कहते हैं चार्ट रखो, है ना। बाबा कहते हैं तीर तो उसका लगेगा जो खुद पूरा याद करते होंगे। तो बाबा कहते हैं चार्ट रखो, तब तो चेक हो कि तुम तीर लगाने लायक भी हो या नहीं। मुख्य बात है ही पावन बनने की। अब जितना पवित्रता होगी उतना बाबा के साथ एक रस योग होगा। पतित पने में तो बुद्धि का, है ना, बुद्धि का जैसे सिग्नल इस पुरानी दुनिया में ही भटकता रहता है। बुद्धि का योग पुरानी देह और देहधारियों से, देह की दुनिया से लगा रहता है। तो पवित्र बने तब तो बाबा को याद करें, और बाबा को याद करें तो और पवित्र बने। जितना पावन बनेंगे उतना नॉलेज धारण होगी, खुशी भी होगी। इसीलिए अपने जीवन में मनसा वाचा कर्मणा तन मन धन पवित्रता की धारणा करनी पड़े। बच्चों को तो बहुत खुशी होनी चाहिए, हम सबका उद्धार करें, है ना। उद्धार करने के लिए पहले तो सर्विसेबल बनना पड़े, पवित्र बनना पड़े, ताकि जब किसी को बाबा को याद करो ये संदेश दे तो उसको तीर लगे। अपनी अवस्था योगी और पवित्र की बनानी पड़े। बाप ही आकर सदगति करते हैं। बाप को तो गम और खुशी की बात ही नहीं, ये ड्रामा बना हुआ है, है ना। बाबा तो सुख और दुख दोनों से परे हैं। तुमको तो कोई कोई गम नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब तो हमें सुख का सागर बाप मिला है। बाप मिला और क्या, सिर्फ बाप के मत पर चलना है, हमें क्या गम है। हमारी तो सर्व संबंध सर्व प्राप्तियां बाबा से हैं और बाबा तो सदा मेरे साथ है। तो कुछ खोने का डर, कोई भी किसी भी प्रकार का गम तो हमारे लिए और है नहीं। बस हमें क्या करना है, बाबा तो हमें सब कुछ दे ही रहे, बस बाबा की मत पर चल, विकर्म विनाश करने हैं, भाग्य बनाना है। ये समझानी भी अब मिलती है, सतयुग में नहीं मिलेगी।
वहाँ तो ज्ञान की बात ही नहीं। यहाँ तुमको बेहद का बाप मिला है तो तुमको स्वर्ग से भी जास्ती खुशी होनी चाहिए, क्योंकि इस समय हम ईश्वरीय संतान हैं, इस समय हम ईश्वरीय पालना में पल रहे हैं। ये ऐसा भाग्य तो सतयुग में भी नहीं होता, वहाँ भी दैवी पालना मिलेगी। इस समय हम बाबा के समान मास्टर सागर हैं, तब तो हम सिर्फ गुण संपन्न शक्ति संपन्न होंगे। बाप कहते विलायत में भी जाकर तुमको ये समझाना है और प्रैक्टिकल बाबा के डायरेक्शन अनुसार, है ना। विलायत में देखो आज कितनी सेवा है। सभी धर्म वालों पर तुमको तरस पड़ता है, क्योंकि बाबा सभी का बाबा है और सबको पावन बनाकर घर ले जाने बाबा आए हैं। और हम बच्चों को निमित्त बनाया है कि तुम्हें तरस पड़े, रहम आए, तब तो तुम पावन बन अन्यों को भी बाबा को याद करने की श्रीमत सुनाकर उनको भी पावन बनने का रास्ता बताओ। सभी कहते हैं भगवान रहम करो, ब्लेस करो, दुख से लिबरेट करो, परंतु समझते कुछ भी नहीं। बाप अनेक प्रकार की युक्तियाँ बतलाते हैं, है ना। अब बाबा क्या कहते हैं, युक्ति से मुक्ति। बाबा को कहा रहम करो, ब्लेस करो, है ना, दुखों से छुड़ाओ, तो बाबा युक्ति बताएंगे कि तुम मुरली सुनो, तुम ज्ञान पर विचार सागर मंथन करो, अपने को आत्मा समझो, तुम बाबा को याद करो, तुम काम वे कामजीत बनो। बाबा कहते मैं तुम्हें युक्तियाँ बतलाता हूँ, जो युक्ति पर चलेंगे वो वर्षा पाएंगे। सबको ये बतलाना है कि तुम रावण की जेल में पड़े हो। कहते हैं स्वतंत्रता मिले, परंतु वास्तव में स्वतंत्रता कहाँ किसको जाता है ये कोई जानता नहीं है, है ना। क्योंकि स्वतंत्र तो है ना पॉलिटिकली हो गए, लेकिन रावण से स्वतंत्र तो है नहीं। अपने विकारों के बंधन में बंधे हैं, दुख को भोगते रहते हैं, और दुख है तो फिर स्वतंत्रता कैसे। तो बाबा कहते रावण की जेल में तो सब फंसे हुए हैं, अभी सच्ची स्वतंत्रता देने के लिए बाप आए हैं। बाबा कहते सच्ची स्वतंत्रता के लिए तो स्वराज अधिकारी बनना पड़े। स्वराज अधिकारी ही विश्वराज अधिकारी बन संपूर्ण स्वतंत्र बनते हैं। तो पहले तो विकारों पर, अपने कर्मेंद्रियों पर जीत पाए। फिर भी रावण की जेल में परतंत्र होकर पाप करते रहते हैं। सच्ची स्वतंत्रता कौन सी है ये मनुष्यों को बतलाना है। तुम अखबार में भी डाल सकते हो, यहाँ रावण के राज्य में स्वतंत्रता थोड़ी है। यहाँ तो है ना, हाँ अन्यों के राज्य से फ्री हो गए, लेकिन विकारों के राज्य से तो स्वतंत्र हुए नहीं। बहुत शॉर्ट में लिखना चाहिए, जास्ती तिक तिक कोई समझ ना सके। आजकल मनुष्य को इतना है ना धैर्य भी नहीं है कि जास्ती पढ़े समझे, तो शॉर्ट में लिखें तो मनुष्य का ध्यान भी जाएगा।
बोलो, तुमको स्वतंत्रता है कहाँ? तुम तो रावण की जेल में पड़े हो। तुम्हारा विलायत में आवाज़ होगा तो फिर यहाँ झट समझ जाएंगे। बाबा ने हमें कहा है कि भारत के कुंभकर्णों को तब जाग आएगी जब विलायत से आवाज़ फैलेगा। तो बाबा कहते विलायत तक आवाज़ फैलाओ तो यहाँ के कुंभकर्ण जागेंगे। रावण की जेल से स्वतंत्र कर रहे हैं। तुम जानते हो वहाँ हम बड़े स्वतंत्र बड़े धनवान होते हैं। वास्तव में स्वतंत्र कहाँ होते हैं? सतयुग में। किसकी नज़र भी नहीं पड़ती। बाबा कहते वहाँ ऐसा कोई है भी नहीं जो हमारा राज्य छीनने की ताक में रहे। पीछे जब कमज़ोर बने तब सबकी नज़र पड़ी। इसको भी अंडरलाइन करना। किसी और की नज़र कब पड़ती है? जब खुद में कमज़ोरी होती, जब खुद की खुद खुद अच्छे शक्ति स्वरूप में है तो अन्य की नज़र भी नहीं पड़ती। बाबा यहाँ तक कहते माया की भी नज़र नहीं पड़ती जब हम अपने शक्ति स्वरूप में स्थित हो जाते। तो बाबा कहते पीछे जब कमज़ोर पड़े तब तुम सबकी नज़र पड़ी तुम्हारे धन पर, है ना? कब पड़ी? देखो मोहम्मद गजनवी ने लूटा सोमनाथ का मंदिर, वो भी कलयुग की बात है। तो जब कमज़ोरी बढ़ते बढ़ते ऐसी हुई तब ऐसी लूट की बात हुई। मोहम्मद गजनवी ने आकर मंदिर को लूटा तो तुम्हारी स्वतंत्रता पूरी हो गई। रावण के राज्य में परतंत्र बन गए, है ना? भगवान का मंदिर लूट लिया, है ना, तो फिर आप सोचो कैसा राज्य हो गया। अभी तुम पुरुषोत्तम संगम युग पर हो, अभी सच्ची स्वतंत्रता को पा रहे हो। वो तो स्वतंत्रता को समझते ही नहीं। ये तो बात भी युक्ति से समझानी है, है ना? जिन्होंने कल, क्योंकि देखो जो जो परतंत्र है उसको परतंत्र होने में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोई कहे कि तुम स्वतंत्र नहीं हो तो प्रॉब्लम है, तो युक्ति से समझानी है। जिन्होंने कल पहले स्वतंत्र पाई है वही मानेंगे। तुम समझाते हो तो कितना आर्ग्यू करते हैं, जैसे बुद्धो टाइम वेस्ट करते हैं तो दिल नहीं होती है बात करें, है ना? कोई बहुत टाइम वेस्ट होती हो करता है तो फिर लगता है कि किसी और को समझाएं। बाप आकर स्वतंत्रता देते हैं। रावण की परतंत्रता में दुख बहुत है, अपरम अपार दुख है। बाप के राज्य में हम कितना स्वतंत्र होते हैं। स्वतंत्रता उसको कहा जाता है जब हम पवित्र देवता बनते हैं तो रावण राज्य से छूट जाते हैं। बाबा कहते हैं रावण राज्य से छूटने के लिए हमें अपने दैवी स्वरूप को इमर्ज करना होता है। जैसे अंधकार को भगाने के लिए लाइट जलानी होती है।
सच्ची स्वतंत्रता बाप ही आकर देते हैं। अभी तो पराए राज्य में सब दुखी हैं। स्वतंत्रता मिलने का ये पुरुषोत्तम संगम युग है, क्योंकि बाबा है ना, बापूजी कहते हैं ना, बापूजी ने स्वतंत्रता दिलाई, तो बाबा कहते बेहद का बापूजी आए हैं संगम युग पर, तो सच्ची स्वतंत्रता मिलती है। वो तो कहते फॉरेन गवर्नमेंट हो गई, गवर्नमेंट चली गई तो हम स्वतंत्र बने। अब तुम जानते हो जब तक पावन नहीं बने हैं तब तक स्वतंत्र नहीं कहेंगे। फिर जमघटों की सज़ाएं खानी पड़ेंगी। बाबा कहते रावण की जेल में अभी हैं, अभी नहीं निकले पुरुषार्थ से तो जमघटों की सज़ाएं खानी पड़ेंगी, पद भी भ्रष्ट हो जाएगा। बाप आते हैं घर ले जाने, वहाँ सब स्वतंत्र होते हैं। तुम सब धर्म वालों को समझा सकते हो, तुम आत्मा हो, मुक्तिधाम से आए हो पाठ बजाने। मुक्तिधाम में कोई बंधन था क्या? हर आत्मा बिल्कुल स्वतंत्र। सबको बताओ तुम वहाँ से आए हो पाठ बजाने और अब बाबा आया है हमें वापस ले जाने। सुख धाम से फिर दुख धाम में तमो प्रधान दुनिया में आ गए हो। बाप कहते हैं तुम मेरी संतान हो, रावण की थोड़ी हो। मैं तुमको राज्य भाग्य देकर गया था, है ना। बाबा कहते हैं तुम्हारा उद्धार कोई और नहीं करता, कल्प कल्प मैं ही आकर करता हूँ। जैसे बच्चे की जिम्मेवारी बाप की ही होती है ना, तो बाप ही आकर हमारा उद्धार करते हैं। तुम अपने राज्य में कितने स्वतंत्र थे, अब फिर वहाँ जाने के लिए पावन बनना है। तुम कितने धनवान बनते हो, वहाँ तो पैसे की चिंता नहीं होती। बाबा कहते हैं तुम स्वराज अधिकारी बनते हो तो प्रकृति भी तुम्हारी झोली भरती है। प्रकृति भी जैसे सर्व प्रकार के सुख संपत्ति से तुम्हें भरपूर कर देती है। भल गरीब हो फिर भी पैसे की चिंता नहीं है। सतयुग में है ना, कोई भी पद पर हो, चाहे राजा चाहे प्रजा, गरीब प्रजा भी होगी उसको भी कभी पैसे की चिंता नहीं होगी, सुखी रहते। चिंता यहाँ होती है, यहाँ तो चाहे कितना भी अमीर हो, सबसे धनवान व्यक्ति भी हो, उसको भी चिंता है, क्योंकि चिंता कलयुग की चीज़ है। बाकी राजधानी में नंबरवार पद होते हैं, सूर्यवंशी राजाओं जैसे सब थोड़ी बनेंगे। कितना जितना मेहनत उतना पद। बाबा कहते सब राजा नहीं बनते, नंबरवार बनते हैं मेहनत अनुसार। तुम सब धर्म वालों की सर्विस करने वाले हो, विलायत वालों को भी समझाना है। तुम सब भाई भाई हो ना, चाहे धर्म का चोला अलग है, है ना, देश का चोला अलग है, लेकिन है कौन? आत्मा भाई भाई। तो हर भाई को बाप का परिचय दे वर्षे के लायक बनाना है।
सब शांति धाम में रहते हैं। अब रावण राज्य में हो, अब घर जाने का रास्ता आपको बताते हैं, परंतु अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो। बाबा कहते सबको ये परिचय देना है कि हम आपको घर जाने का रास्ता बताते हैं। बाबा कहते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो। कहते भी हैं भगवान सबको लिबरेट करते हैं, परंतु ये नहीं समझते कि कैसे लिबरेट करते हैं। तो लिबरेट करने की युक्ति बताते हैं। बच्चे कहाँ मूंझ पड़ते हैं तो कहेंगे बाबा हमको लिबरेट कर अपने घर ले चलो, है ना। दुनिया में कहते हैं ना हमें घर ले चलो। जैसे तुम लोग फागी में जंगल में मूंझ गए थे, रास्ते का मालूम नहीं पड़ता था, है ना। तो बाबा बच्चों की बात बता रहे हैं कि जब बच्चों को भी बाबा लेकर टहलने जाते तो फागी में क्या होता, या बाबा के बिना कभी बच्चे गए टहलने गए तो फागी आ गई, है ना, धुंध हो गई, तो रास्ता भूल जाते हैं। तो बाबा कहते द्वापर से यही हुआ। फिर लिबरेटर मिला, रास्ता बताया। बेहद के बाप को भी कहते हैं बाबा हमें लिबरेट करो, आप चलो हम भी आपके पीछे चलेंगे। सिवाय बाप के और कोई रास्ता नहीं बताते। कितने शास्त्र पढ़ते थे, तीर्थों पर धक्के खाते थे, परंतु भगवान को नहीं जानते तो ढूंढेंगे फिर कहाँ से, है ना। बाबा कहते हैं कि जानते ही नहीं रास्ता, ढूंढे भी तब ना जब रास्ता बताने वाला आकर रास्ता बताए। सर्वव्यापी है तो फिर मिलेंगे कैसे, उल्टा रास्ता और बता दिया। कितना अज्ञान अंधियारे में है। सर्व का सद्गति दाता एक बाप है, वही आकर तुम बच्चों को अज्ञान अंधेरे से निकालते हैं। फिर हमें रास्ता मिल जाता, हम दुख धाम से शांति धाम और सुख धाम पहुंच जाते उस रास्ते पर चलकर। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, एक बाप मिला है इसलिए किसी भी बात का गम नहीं करना है, कोई चिंता नहीं। उनकी मत पर चलकर बेहद का समझदार बन, खुशी खुशी सबका उद्धार करने के निमित्त बनना है। जमघटों की सज़ाओं से बचने व सच्ची स्वतंत्रता पाने के लिए पावन ज़रूर बनना है। नॉलेज सोर्स ऑफ इनकम है, इसे धारण कर पावन बनना है, धारण कर धनवान बनना है। वरदान है नॉलेज की लाइट माइट से रॉन्ग को राइट में परिवर्तन करने वाले ज्ञानी तो आत्मा भव। बाबा कहते कहा जाता है knowledge is light and might.
जहाँ लाइट अर्थात रोशनी है कि ये रॉन्ग है, ये राइट है, ये अंधकार है, ये प्रकाश है, ये व्यर्थ है, ये समर्थ है, तो रॉन्ग समझने वाले रॉन्ग कर्मों व संकल्पों के वशीभूत हो नहीं सकते। तो समझ से शक्ति मिलती है। ज्ञानी तो आत्मा अर्थात समझदार, ज्ञान स्वरूप, कभी ये नहीं कह सकते कि ऐसा होना तो चाहिए लेकिन, है ना, उनके पास रॉन्ग को राइट में परिवर्तन करने की शक्ति होती है। तो नॉलेज सिर्फ लाइट नहीं है, माइट भी है। ज्ञान स्वरूप बनना माना समझ और उस रॉन्ग को जो समझ लिया ये रॉन्ग है उसको परिवर्तन कर राइट करने की शक्ति। स्लोगन है जो सदा शुभ चिंतक और, और शुभ चिंतन में रहते हैं वो व्यर्थ चिंतन से छूट जाते हैं, है ना। व्यर्थ चिंतन दुनिया में कहते हैं ओवर थिंकिंग, वेस्टफुल थिंकिंग ख़त्म कैसे हो, तो उसकी सीधी सीधी विधि है कि शुभ चिंतन की विधि अपनाओ, सदा शुभ चिंतन और अन्य के प्रति, सर्व के प्रति शुभ चिंतक बनो। लेकिन शुभ चिंतन और शुभ चिंतक का आधार क्या है? स्वचिंतन। क्योंकि जैसा हम अपने प्रति सोचेंगे, अपने को जैसा देखेंगे वैसा अन्य को देखेंगे, अन्य के प्रति सोचेंगे। तो पहले स्वचिंतन करें, फिर हर के, हर एक के प्रति शुभ चिंतन करें और फिर शुभ चिंतक अवस्था को पाएं तो व्यर्थ चिंतन समाप्त हो जाएगा। अच्छा, आज के अव्यक्त इशारे सुनते हैं। 15 अगस्त 2024 के अव्यक्त इशारे। जैसे कोई के ऊपर किसी का हाथ होता है तो वो निर्भय और शक्ति रूप हो जाता है, कोई भी मुश्किल कार्य करने को भी तैयार हो जाता है क्योंकि उसको लगता है संभालने वाला बैठा है। इसी रीति श्रीमत रूपी हाथ सदा अपने ऊपर अनुभव करो तो कोई भी मुश्किल परिस्थिति व माया के विघ्न से घबराएंगे नहीं, क्योंकि पता है मुझे तो सिर्फ हिम्मत का कदम बढ़ाना है और बाप मददगार बैठा है। हाथ की मदद से हिम्मत से सामना कर, करना सहज अनुभव करेंगे। चित्रों में भी भक्त के मस्तक पर भगवान का हाथ दिखाते हैं, है ना। वास्तव में श्रीमत का हाथ, श्रीमत का पालन करते हैं तो ऐसे अनुभव करते हैं कि बाप का हाथ मुझ पर है। तो आप बच्चों के मस्तक अर्थात बुद्धि पर श्रीमत रूपी हाथ अगर है तो हाथ और साथ के कारण सदा विजयी रहेंगे। अच्छा, आज सतगुरुवार है।
आज सभी साढ़े सात बजे मुरली पर चिंतन मंथन के लिए उपस्थित होंगे। आठ बीस पर संगठित रूप में प्यारे बाप दादा को भोग स्वीकार कराएंगे। आज एक सूचना भी है, शाम को एक पर्पस ऑफ लाइफ पर एक टॉक रहेगी और ऑनलाइन भी वो टॉक जो चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। व्हाट्सएप करेंगे तो साढ़े चार से पाँच योग रहेगा और पाँच बजे टॉक का टाइम होगा। तो जो भी ज्वाइन करना चाहें और जो दिल्ली एनसीआर में है वो उपस्थित होकर टॉक का लाभ लेना चाहें तो ज़रूर लें। उस, उसके पश्चात रक्षाबंधन सभी को बांधा आज शाम को जाएगा। अच्छा, ओम शांति।